अरे पापा अगर कस्टमर के साथ आप सेल्फी लेंगे ना तो आपको 10 रुपर एक्स्ट्रे मिलेगा जानना पैचान हम कहें लेंगे सेल्फी टीवी के फिमस कॉमेडी शो दा कपल शर्मा शो से फैंस को खूब हसाने वाले कॉमेडियन और एक्टर कपल शर्मा जल्दी फिल्म जुवी गाटो में नज़र आने वाले हैं बुदवार को कपल शर्मा की अपकमिंग फिल्म जुवी गाटो का टेलर लॉंच कर दिया गया इस दोरान कॉमेडियन कपिल शर्मा ने अपने जीवन के संगर्ष के दिनों को याद किया साथी कपिल ने बताया कि रियल लाइब की तरह रियल लाइब में भी वो डिलिवरी मैन का काम कर चुके हैं कपिल का एक वीडियो भी आया है जिसमें वो ये कहते वे नजर आ रहे हैं कि टोरांटो फिल्म फरस्टिवल के दोरान मैंने नंदिता दास मैम को ये बताया कि मैं भी एक सॉब ड्रिंग कमपनी की गाड़ी पर डिलिवरी मैन के साथ हेलपर का काम किया था जिसकी वज़स से जवी गाटो में डिलिवरी मैन के रोल को अदा करने में मुझे आसानी हो रही है हर किसी के श्ट्रगल का फेज होता है हमने भी शुरुआत में अपने शेहर में ऐसे संगर्ष के दिन गुजा रहे हैं लेकिन जुई गाटो के मानस की कहानी काफी अलग है नंदिता मैम ने मुझे बताया कि ऐसे फूट डिलिवरी मैन की लाइप में काफी उतार चड़ा आते हैं और वो काफी दिक्कतों का सामना करते हैं आप और कुछ काम क्यों ने कर लेते हैं? आपको बताएं कि कपिल शर्मा की आने वाले फिल्म जुई गाटो का डिरेक्शन मशुहूर फिल्मेकर नंदिता दास ने किया है इस फिल्म की रिलीज डेट की बात की जाए तो कपिल की जुई गाटो इस महिने की 17 मार्च को सिनमा घरों में दस तक देगी इस फिल्म को लेकर कपिल शर्मा का नाम काफी सुर्खिया बटो रहा है अच्छा नहीं लगता है तुमसे काम करवाना आप थोड़ी ना करा रहे हैं हम कर रहे हैं अपना मर्जी से अपने शो में भी कपिल शर्मा ने कई बार जुई गाटो का जिक्र किया है आपको भी शायद ये फिल्म पसंद आएगी अगर आप कपिल शर्मा के फैन हैं ऐसे ही खबरों के लिए जनता की आवाज को जरू सब्सक्राइब करें और हाँ लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूले